Welcome to my channel UP Kisan हमारा जान।
Welcome to my channel UP Kisan, आप सभी का स्वागत है किसान भाइयों।
आप सभी का स्वागत है किसान भाइयों।
किसान भाइयों, गर्मी की गोभी यानी कि गर्मी के खेत में कौन सी मतलब गर्मी की गोभी में कौन सी हम वैरायटी का चुनाव करेंगे, कौन सी खेत की चुनाव करेंगे, आप सभी को एक एक डिटेल जानकारी हम देंगे इस वीडियो में।
किसान भाइयों, गर्मी की गोभी, गर्मी की गोभी का कौन सा बीज का चुनाव करेंगे ये भी हम आपको बताएंगे। गर्मी में कौन सी खेत की चुनाव करेंगे, यानी कि गोभी की सबसे अच्छी मतलब कौन सी जगह होगी, कब उसकी नर्सरी गिराएंगे ये भी बताएंगे, मतलब कितने में उसकी सीड हम खरीद सकते हैं, कहाँ से ख़रीद सकते हैं ये भी हम आपको बताएंगे। किसान भाइयों बने रहिए आप, आपके साथ हम हैं शत्रुघ्न साहनी, आपकी अपने यूट्यूब चैनल UP KISAN HAMARA JAN। तो नमस्कार किसान भाइयों, गर्मी की गोभी यानी कि नर्सरी कब डालें, नर्सरी कैसे तैयार किया जाता है, नर्सरी की जनरेशन के लिए कौन सी हम उर्वरक का प्रयोग करेंगे, खेत की जुताई कैसे करेंगे, नर्सरी गिराते समय कौन सी हम मतलब कौन सी जगह पे गिराएंगे, कैसे उसकी मिट्टी हम बनाएंगे, इन सबको डिटेल जानकारी आपको हम बताएंगे किसान भाइयों। किसान भाइयों बात करेंगे, पहली पहली हमारी होगी कि हमारी कौन सी हम खेत की चुनाव करेंगे ताकि हमारी मई जून में गोभी मतलब गोभी की नर्सरी गिरा सकें, मई में गिराएं और जून में उसकी रोपाई कर सकें। तो किसान भाइयों हम ऐसी खेत की चुनाव करेंगे जो समतल हो, उसमें पानी निकास की व्यवस्था हो, यानी कि जो हमारी बरसात अगर हो से मतलब बारिश होके होते समय हमारे खेत से पानी निकल जाए। किसान भाइयों ए और साथ ही हम ऐसे खेत की चुनाव चुनाव करेंगे जहाँ पे बढ़िया मिट्टी हो, दोमट मिट्टी पे गोभी ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन देती है, वज़न भी एक किलो से ऊपर की देती है। किसान भाइयों बात करेंगे हम कि कौन सी समय में कौन सी मतलब बीज की नर्सरी डालेंगे। तो किसान भाइयों हम मई जून मतलब दोनों महीने में सी एफ एल सिंजेंटा कंपनी की सी एफ एल पंद्रह बाईस किसान भाइयों हम बीज डाल सकते हैं। बीज डालते समय किसान भाइयों हम ध्यान रखेंगे दस मई से लेकर पंद्रह जून तक हम इसे कभी भी नर्सरी डाल सकते हैं। किसान भाइयों किसान भाइयों नर्सरी डाल डालते समय हमें भी ध्यान रखेंगे कि मिट्टी को बहुत मध्यमी क्वालिटी मतलब बहुत ही उसे महीन उसे मतलब हम तोड़ देंगे बहुत ही बारीक भागों में, और उसमें गिराते समय हम उसमें सड़ी गोबर की खाद डाल देंगे ता, ताकि हमारी जो बीज जर्मिनेशन हो वो मोटा तगड़ा हो, मतलब बहुत अच्छा हो, रोग प्रतिरोधक क्षमता से भरा हो। किसान भाइयों दूसरी बात हमारी यह होगी कि हम कितने दिन में हमारी नर्सरी तैयार हो जाती है। किसान भाइयों जिस दिन हम गिराएंगे उस दिन से लेकर हमें 25 से 30 दिन के अंदर हमें बीज रूप देना चाहिए, मानी ट्रांसप्लांटिंग कर देना चाहिए। जहाँ से हम बीज गिराते हैं वहाँ से उखाड़ के कहीं अलग जगह पे हम रोप देखते हैं। किसान भाइयों ये भी हम और साथ ही हम ये भी बताएंगे आपको किसान भाइयों, यानी कि गोभी सी एफ़ एल पंद्रह बाईस बाज़ार में कितने रुपए में आपको मिल सकता है? किसान भाइयों, सी एफ़ एल पंद्रह बाईस आपको बाज़ार में साढ़े छः सौ के एवं मतलब ऊपर नीचे में मिल सकता है, यानी कि छः सौ से साढ़े छः सौ, सात सौ, इससे ऊपर नहीं मिलेगा। किसान भाइयों, यानी कि govi ki kheti एक ऐसी खेती है किसान भाइयों जिसमें हम नब्बे दिनों में तक लगा के अपनी खेती कमाई कर सकते हैं। किसान भाइयों, गर्मी की गोभी खेती करने के लिए हमें सबसे पहले खेत की जुताई करते समय एक एकड़ में दो या दो से तीन टेलर, यानी कि दो से तीन टाली सड़ी गोबर की खाद डाल देंगे। उससे किसान भाइयों यह होगा कि हमारी खेत जो होगी अच्छी से अच्छी, यानी कि सभी प्रकार के जो पोषक तत्व होते हैं उनकी पूर्ति करेंगे। दूसरी बात यह होगी किसान भाइयों कि खेत की जुताई करते समय हम डीएपी एक एकड़ में एक बोरी, यानी कि पचास किलोग्राम और डेढ़ सौ क्विंटल मतलब डेढ़ सौ किलो हम सिंगल सुपर फास्फेट डाल सकते हैं और पचास किलो नहीं सॉरी सॉरी पच्चीस किलो हम एम ओ पी पोटास, यानी कि एम ओ पी पोटास हम एक एकड़ में पच्चीस किलो डाल सकते हैं। किसान भाइयों, साथ ही उसके बाद रोपाई करते समय उसमें हम जब हम ट्रांसप्लांट करते हैं तो उसमें हम एक से दो बार मतलब उसे पानी देंगे। उसके पश्चात जब उसमें से नए जड़ निकल जाते हैं, मतलब उसमें जो उसके पौधे हैं हरे होने लगते हैं, रोपाई के पाँच से सात दिन बाद उसमें हम फट फर्स्ट पानी मतलब फर्स्ट सिंचाई जो देंगे वो हथकटरा विधि देंगे, यानी कि उसमें पूरी खेत सिंचाई नहीं करेंगे, दो नाले बनाकर पूरे खेत को मतलब हाथों के माध्यम से या किसी थाली के माध्यम से उधर उधार देंगे। किसान भाइयों, उसके पश्चात हम यूरिया और साफ यानी कि मैनकोजेब और कार्बेंडाजिम दोनों को मिक्स यानी कि आप साफ ले सकते हैं उसके छिड़काव के लिए, जो आप एक एकड़ में 500 ग्राम साफ का मात्रा ले सकते हैं और 20 से 25 किलो यूरिया की मात्रा ले सकते हैं। किसान भाइयों, साथ ही उसे निराई गुड़ाई करने के पश्चात दूसरा पानी उसका सत्ताईस से तीस दिन बाद उसे हमें देनी चाहिए, ताकि हमारी जो पौधे हो उसमें दिक्कत ना हो। और साथ ही ये भी बताएँगे किसान भाइयों की कौन सी हम कीटनाशक का उपयोग करेंगे जिसमें हमारे खेत में कीट नहीं लगेंगे सब। साथ ही किसान भाइयों, कौन से समय में कितनी साइज़ की हमें फूल प्राप्त होगी ये भी आपको हम बताएँगे। किसान भाइयों, जैसे हम आपसे बताए थे कि कौन से समय में कितने फूल प्राप्त होंगे, जितने ही आप अच्छी उर्वरक, अच्छी खेत की जुताई, निराई गुड़ाई करेंगे, उतने ही अच्छा फूल आप, आपको गोभी के फूल देखने को मिलेगी। अगर आपकी गोभी के फूल पीला कलर हो रहा है, उसके लिए किसान भाइयों <clears throat> मल्टीप्लेक्स की बोरान ले सकते हैं। अगर आप छिड़काव करना चाहते हैं तो 50 से 100 ग्राम प्रति 15 लीटर पानी में हम उसे घोल कर छिड़काव कर सकते हैं। उससे नहीं हो रहा है तो आप ज़मीन में डाल सकते हैं। पाँच, चार से पाँच किलो प्रति एकड़ के हिसाब से अपने खेतों में हम डाल सकते हैं। किसान भाइयों, गोभी एक ऐसी फ़सल है जिसे तीन महीने में हम लाखों की मुनाफा कमा सकते हैं। किसान भाइयों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल वाले बटन को दबा दीजिए ताकि हमारी खेती बाड़ी से संबंधित अगली वीडियो आप तक बिना सर्च किए पहुँच सके। किसान भाइयों, आप अगर इसी प्रकार के खेती बाड़ी से संबंधित वीडियो पाना चाहते हैं तो हमारे UP KISAN HAMARA JAN चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल वाले बटन को दबा दीजिए ताकि हमारी सभी नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। किसान भाइयों, कमेंट में आप बताइएगा कि गर्मी की गोभी CFL1522 आपको कितने रुपए में मिल रही है। अगर आपको नहीं मिलता है तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पे आप ले सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।